Hey guys, welcome to Devbhoomi Career Point. तो कैसे हैं आप लोग? I hope you all are doing great. तो देखिए दोस्तों, Uttarakhand GK one liners part 132 है आज, और इसमें भी मिलेंगे आपको उत्तराखंड सामान्य अध्ययन के महत्वपूर्ण वन लाइनर्स। दोस्तों देखिए, ये सीरीज बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है आपके लिए, उत्तराखंड ग्रुप सी एग्जाम्स के लिए खासकर, साथ ही यूकेपीएससी एग्जाम्स के लिए भी महत्वपूर्ण है। देखिए दोस्तों, इसमें आपको उत्तराखंड के वरीय सेक्शन से क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, लाइक उत्तराखंड की history, polity, geography, economics, Uttarakhand का art and culture and Uttarakhand static GK. तो सभी प्रकार के क्वेश्चनों का मिक्सचर रहता है इस UttarakhandGk one liners में। जैसा कि आपका ग्रेजुएट लेवल का फॉर्म आजकल आया हुआ है दोस्तों, तो उसके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण ये सीरीज है दोस्तों। तो आज भी देखेंगे 132वें भाग में काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपके लिए लाए गए हैं। तो चलिए शुरू करेंगे दोस्तों, ठीक है। पहला क्वेश्चन देखते हैं आज का। तो पहला क्वेश्चन है, देखिए, लक्सर जंक्शन को हरिद्वार से कब जोड़ा गया था? देखिए दोस्तों, ये कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन जाते हैं एग्जाम में। लास्ट टाइम में भी यूके ट्रिपल एस सी के एग्जाम में क्वेश्चन बना था, रेल से संबंधित ही क्वेश्चन था वो, ठीक है। तो आपको सभी पॉइंट याद होने चाहिए। उत्तराखंड में जो रेल परिवहन का विकास हुआ दोस्तों, किस प्रकार से हुआ है। तो लक्सर जंक्शन जो है दोस्तों, इसको हरिद्वार से जोड़ा गया था सन 1896 में, 1896, ठीक है। कभी क्वेश्चन बनेगा कि देहरादून में पहली बार रेल कब पहुंची थी, तो देहरादून में पहली बार रेल पहुंची थी सन 1900 में। अगर यहीं पे क्वेश्चन बनता है कि काठगोदाम में पहली बार रेल कब पहुंची थी, तो बरेली से काठगोदाम पहली बार रेल पहुंची थी 1884 में, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन बन जाते हैं आपके। तो ये सभी महत्वपूर्ण पॉइंट आपने याद रखने दोस्तों। अगला देखिए, हिमाचल प्रदेश के कितने जनपद उत्तराखंड राज्य को स्पर्श करते हैं? बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। तो ये मैं आपको एक सेशन दे चुका हूँ पूर्व में, जिसमें हमने मैप रीडिंग के माध्यम से पढ़ा था कि हिमाचल के कितने जनपद लगते हैं हमारे पास और हमारे कितने जनपद लगते हैं हिमाचल को। तो हिमाचल प्रदेश दोस्तों हमारे पश्चिम में टच करता है। पश्चिम में दोस्तों ये हो गया देहरादून, ये हो गया उत्तरकाशी, ठीक है। और हिमाचल के तीन जनपद हमें टच करते हैं। एक हमारा दोस्तों सिरमौर जनपद, ठीक है, दूसरा हमारा शिमला और तीसरा हमारा दोस्तों किन्नौर, ठीक है। किन्नौर देश की यात्रा भी आपने पढ़ा होगा ना, एक राइटर की रचना है किन्नौर देश की यात्रा। तो सिरमौर, शिमला और किन्नौर, ठीक है, सिरमौर, शिमला और किन्नौर ऐसे तीन जनपद हैं हिमाचल प्रदेश के जो हमारे उत्तरकाशी देहरादून से टच होते हैं। और उत्तराखंड के दो ही जनपद हैं जो हिमाचल सीमा से लगते हैं, उत्तरकाशी और देहरादून, ठीक है। तो क्वेश्चन यहाँ पे हिमाचल के संदर्भ में पूछा गया है कि हिमाचल प्रदेश के कितने जनपद राज्य को स्पर्श करते हैं, तो तीन जनपद। चलिए अगला क्वेश्चन है, राज्य से एकमात्र ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेता कौन है? तो देखिए दोस्तों, गर्व की बात है, उत्तराखंड के पहले साहित्यकार यानी कि हिंदी के भी पहले कवि बने थे जिन्हें ज्ञानपीठ अवार्ड दिया गया था दोस्तों 1968 में, और ये थे सुमित्रा नंदन पंत जी, ठीक है। पंत जी को 1968 में ज्ञानपीठ से सम्मानित किया गया। इनकी रचना थी चिदम्बरा काव्य संग्रह, ठीक है, चिदम्बरा, तो इसके लिए मिला था इन्हें ज्ञानपीठ 1968 में।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कुली बेगार को कानूनी मान्यता कब दी गई थी? अच्छा क्वेश्चन है। देखिए दोस्तों, देखिए उत्तराखंड की धरती में दोस्तों कुली बेगार जो प्रथा थी ना, ये राजाओं के काल से ही चली आ रही थी। कत्यूरी डायनेस्टी से इसका साक्ष्य मिलता है कि कत्यूरी राजा उसमें गांव में विजिट करते होंगे तो उनकी सेवा करने के लिए गांव वाले निःशुल्क में सभी चीज़ें कर देते थे, उनका सामान उठाना, उनके लिए, उनके लिए खाद्य सामग्री जुटाना, ये सभी चीज़ें चलती आई। फिर उसके बाद कुमाऊं वंश, जो कुमाऊं का चंद वंश है, उसके साथ साथ हमारा गढ़वाल का परमार वंश है, वहाँ पे भी, ठीक है। फिर उसके बाद गोरखा है, गोरखाओं ने तो इसको और ज़्यादा विकराल रूप दे लिया। फिर उसके बाद हमारा भैया आते हैं ब्रिटिशर्स, और ब्रिटिशर्स दोस्तों इसको कानूनी मान्यता दे देते हैं 1874 में, क्योंकि देखिए 1874 में दोस्तों आपको पता है एक हमारा एक्ट आता है, शेड्यूल डिस्ट्रिक्ट एक्ट, जिला अधिसूचित अधिनियम। उसके अंतर्गत दोस्तों उत्तराखंड में जो उसमें कुली बेगार चल रही थी उसको यहाँ पे कानूनी रूप दे दिया गया। अब कानूनी रूप दे दिया गया मतलब क्या था इसका, यानी कि जो भी कुली बेगार देने से मना करेगा, जो भी आदमी या फैमिली, उसको दंड देना पड़ेगा फिर, ठीक है, यानी कि उस पर जुर्माना भी हो सकता है, हो सकता है उसको कोई सजा भी हो जाए। तो ये प्रावधान था इसमें, ठीक है। तो हमेशा याद रखना आपने, कुली बेगार को कानूनी मान्यता कब मिली, 1874 में, और कुली बेगार प्रथा का कानूनी मतलब तौर पे समाप्ति कब हुई, तो 1923। इसमें बड़ा कन्फ्यूजन रहेगा आपको। देखिए कुली, कुली जो बेगार प्रथा थी दोस्तों, इसको कानूनी मान्यता मिली 1874 में और इस कानून को ख़त्म किया गया 1923 में, जबकि उत्तराखंड की धरती में कुली बेगार का अंत 1921 में ही हो जाता है, सरयू के तट पर मकर संक्रांति के दिन बागेश्वर में, ठीक है। लेकिन ऑफिशियल तौर पे यहाँ पे ब्रिटिशर्स ने माना थोड़ी था इसको, ये तो हम लोगों ने माना था ना, हमने बोला हम कुली बेगार नहीं देंगे, डॉक्यूमेंट वगैरह बहा दिए हमने नदी में। लेकिन ब्रिटिशर्स की नज़र में ऑफिशियल तौर पे जो हमारा कुली बेगार समाप्ति वर्ष था 1923 था वो। उत्तराखंड का बोध गया किसे कहा जाता है? अच्छा क्वेश्चन है। तो देखिए स्वामी विवेकानंद की उत्तराखंड यात्रा, मैंने एक टॉपिक दिया हुआ है आपको यूट्यूब पर, सर्च कीजिएगा मिल जाएगा। वहाँ पे मैंने आपको बताया था स्वामी जी ने जो यात्रा की उत्तराखंड की पहली यात्रा, तो उन्होंने दोस्तों काकड़ी घाट में दोस्तों तप किया था, ठीक है। काकड़ी घाट एक प्लेस है अल्मोड़ा जनपद में, कोसी के तट पर है। यहाँ पर एक पीपल के वृक्ष के नीचे बैठकर स्वामी जी ने तप किया था और उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, सेम लाइक गौतम बुद्ध। तो इसीलिए इस प्लेस को उत्तराखंड का बोध गया कहा गया फिर बाद में, काकड़ी घाट, ठीक है। अगला देखिए, टिहरी रियासत में तुली कर क्या था या किसने लगाया था? तो तुली कर लगाने वाला शासक था टिहरी में दोस्तों सुदर्शन शाह। देखिए जब सुदर्शन शाह गद्दी पर बैठा दोस्तों, हम इतिहास पढ़ते हैं, बड़ी मुश्किल से उसने अपना खोया हुआ साम्राज्य वापस पाया। उसमें से भी दोस्तों अलकनंदा का जो पूर्वी भाग था वो ब्रिटिशर्स ने हड़प लिया, केवल अलकनंदा का पश्चिमी भाग दिया हमारे सुदर्शन शाह को। अब भैया राजकोष खाली था, क्या करे क्या करे, तो नई नई टैक्सेस की नीतियाँ आई उसमें। तो राज्य में जो भी हमारा तुली, मतलब तुली का मतलब क्या होता है दोस्तों, तुली तराजू, ठीक है, तो तराजू पे टैक्स लगा दिया गया, ठीक है, तोलने पर टैक्स लग गया दोस्तों। तो ये कर लगाने वाला व्यक्ति था सुदर्शन शाह। इसके बाद हमारा गंगा जल पे भी टैक्स लगाता है अगला शासक जो आता है भवानी शाह।
उसने गंगा जल पे टैक्स लगा दिया, ठीक है। तो राजाओं ने यहाँ पे कीर्ति शाह के टाइम पे बहुत सी अच्छी चीज़ें होती है टिहरी रियासत में, इसलिए कीर्ति शाह को बहुत अवार्ड भी देते हैं ब्रिटिशर्स, ठीक है। पूरे भारत के राजाओं को कीर्ति शाह से सीख लेनी चाहिए, ऐसा भी बोला जाता है एक बड़े समारोह में। तो तुलीघर किसने लगाया था? सुदर्शन शाह ने। स्वाधीनता आंदोलन के दौरान जंगलात नामक पुस्तक किसने लिखी थी? अच्छा क्वेश्चन है। तो देखिए स्वाधीनता आंदोलन के दौरान दोस्तों जो हमारा वन आंदोलन भी था, इसी में एक हिसाब से इसी के साथ हो रहा था वो गठित। तो इस पर एक पुस्तक लिखी जंगलात। जंगलात का मतलब होता है जंगल, वन, ठीक है। तो जंगलात पुस्तक लिखी थी प्रेम बल्लभ पांडे जी ने। अगला देखिए, सन्यासी प्रथा का विरोध करने वाली संस्था कौन सी थी? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, <coughs> माफ कीजिएगा। तो देखिए दोस्तों, गढ़वाल क्षेत्र में क्या होता था ना, गढ़वाल क्षेत्र में बहुत से साधु सन्यासी घूमने आते थे, मतलब साधु सन्यासी का भेष बनाकर ठग लोग आ जाते थे और वो छोटे बच्चों को अगवा करके ले जाते थे। तो गढ़वाल के कुछ लोगों को पता चल गया इसका कि ऐसा ऐसा हो रहा है अपने क्षेत्र में, साधु सन्यासी का भेष धर के कुछ ठग यहाँ पे आ रहे हैं और बच्चों को ले जा रहे हों। तो इसके बाद गढ़वाल भ्रातृ मंडल था दोस्तों, इन्होंने बहुत प्रबल विरोध किया, बोला कि सन्यासी जो प्रथा है इसको बंद करो, सन्यासी को यहाँ मत आने दो, ऐसी वैसी बातें इसमें रखी गई। और गढ़वाल भ्रातृ मंडल इसकी स्थापना हुई थी 1907 में, मथुरा दत्त नैथानी या मथुरा प्रसाद नैथानी के द्वारा ये स्थापित किया गया था, ठीक है, 1907 में गढ़वाल भ्रातृ मंडल। अगला देखिए, हमारे जंगलात जो हमारे अभी बात हुई थी या वन आंदोलन हुई थी उसके दौरान दोस्तों यहाँ पे लिखा था फॉरेस्ट प्रॉब्लम्स इन कुमाऊं, किसकी है ये रचना? फॉरेस्ट प्रॉब्लम्स इन कुमाऊं, तो ये लिखा था पंडित गोविंद बल्लभ पंत ने, ठीक है, forest problems in Kumaon. Kumaon में हरिजन सेवक संघ की शाखा किसने स्थापित की थी? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो देखिए भारत में हरिजन सेवक जो सेवक संघ है दोस्तों, इसकी स्थापना होती है 1932 में, ठीक है, और ऑफिशियली तरीके से काम करना शुरू करती है संस्था 1933 से। भारत के विभिन्न क्षेत्रों में इसकी शाखाएं स्थापित की गई और उत्तराखंड में भी दोस्तों इसकी शाखा स्थापित की गई। उत्तराखंड में जो इसकी शाखा स्थापित की दोस्तों वो इंद्र सिंह नयाल ने की, ठीक है। वहीं संयुक्त प्रांत में इसकी शाखा किसने स्थापित की, अगर क्वेश्चन आता है तो संयुक्त प्रांत में हरिजन सेवक संघ की जो शाखा स्थापित की वो हृदयनाथ कुंजरू ने की थी, ठीक है। तो क्वेश्चन बनते हैं, इनको आपने याद रखना है। इंद्र सिंह नयाल दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, स्वाधीनता आंदोलन, ठीक है, बहुत इनका मतलब बहुत इन्होंने भी योगदान दिया अपना। और साथ ही दोस्तों इन्होंने कुमाऊं युवक सम्मेलन इसकी अध्यक्षता भी की थी 1932 वाली। तो बहुत इंपॉर्टेंट नाम है इंद्र सिंह नयाल। बाकी उत्तराखंड की महान विभूतियाँ प्लेलिस्ट में मैंने दिया हुआ है इनके बारे में, जरूर वॉच कीजिएगा आप इनके बारे में, क्वेश्चन निकलता है यहाँ से, इनकी किताबें भी है, ठीक है। अगला देखिए, जोहार उपकारिणी सभा की स्थापना कब हुई थी? तो जोहार उपकारिणी सभा देखिए दोस्तों 1908 का जो हमारा कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था अखिल भारतीय, उसमें जोहार क्षेत्र से, यानी कि जोहार क्षेत्र कहाँ हो गया भैया, मुंशियारी पिथौरागढ़ क्षेत्र। तो जोहार क्षेत्र से एक व्यक्ति ने भाग लिया जिसका नाम था राम सिंह पांगती। और राम सिंह पांगती ने जनचेतना फैलाने के लिए, ठीक है, अपने वापस आने के बाद दोस्तों यहीं पर जोहार क्षेत्र में दोस्तों एक सम, सभा स्थापित की जिसका नाम था जोहार उपकारिणी सभा, और स्थापना हुई इसकी 1912 में। जब कुमाऊं कांग्रेस की स्थापना हो रही थी अल्मोड़ा में, उसी समय हमारी जोहार उपकारिणी सभा भी स्थापित की गई जोहार घाटी जोहार क्षेत्र में। राज्य के पहले निर्वाचित विधानसभा अध्यक्ष कौन थे? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। And the right answer is Yashpal Arya. देखिए दोस्तों, राज्य की जो पहली निर्वाचित विधानसभा थी 2002 में हुई थी ना निर्वाचन, सबसे पहले चुनाव जो हुए, उससे पहले अगर कभी क्वेश्चन बनता है कि राज्य में जो अंतरिम विधानसभा बनी थी, अंतरिम विधानसभा का हमारा विधानसभा अध्यक्ष कौन था, तो ये प्रकाश पंत थे। और राज्य के पहले निर्वाचित विधानसभा के अध्यक्ष, यानी कि जब चुनाव हो गया, कांग्रेस को पहले चुनाव में 36 सीटें मिलती हैं, फिर कुछ अन्य दल भी मिल जाते हैं उनके साथ। एन डी तिवारी पहले निर्वाचित मुख्यमंत्री बनते हैं उत्तराखंड राज्य के, और पहले निर्वाचित सरकार का जो विधानसभा अध्यक्ष बनता है वो कौन है? यशपाल आर्य। ठीक है, तो याद रखना आपने, महत्वपूर्ण है। तो यशपाल आर्य जी हमारे पहले विधानसभा अध्यक्ष हैं। वर्तमान समय में कौन है विधानसभा अध्यक्ष? तो हमारे वर्तमान समय में विधानसभा अध्यक्ष हैं प्रेमचंद अग्रवाल जी। अगला देखिए, छत्रेश्वर की मुद्राएं कहाँ से प्राप्त हुई हैं? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, छत्रेश्वर प्रकार की मुद्राएं। देखिए दोस्तों, हमारे अगर ऐतिहासिक काल का देखा हम तो ऐतिहासिक काल की बहुत सी मुद्राएं प्राप्त होती हैं हमारे कुलिंद शासकों की, जिसमें हमारी अमोघ भूति प्रकार की मुद्राएं अल्मोड़ा से प्राप्त होती हैं। ऐसे छत्रेश्वर भी जो था ये एक कुलिंद राजा था या कुलिंद शासक था, इसकी मुद्राएं हमें मिलती हैं सहारनपुर से, यानी कि वर्तमान उत्तर प्रदेश, वहाँ से इसकी कुछ मुद्राएं प्राप्त हुई हैं दोस्तों। अगला देखिए, बेड़ातर पर्व पर प्रतिबंध लगाने वाला कमिश्नर कौन था? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो देखिए, बेड़ातर पर्व ये जौनसारी समुदाय में प्रचलित एक पर्व था दोस्तों। ठीक है, बेड़ातर यानी कि बेड़ा बांधा जाता था। एक्चुअली होता क्या था दोस्तों, बेड़ातर पर्व क्या था, एक पारंपरिक प्रथा थी ये। ठीक है, देखिए किसी दुर्गम चट्टान पे, दो चट्टानें दुर्गम चट्टानें इस टाइप की, इन दुर्गम चट्टानों पे दोस्तों एक रस्सी बांध दी जाती थी, ऐसी रस्सी, ठीक है, और उस रस्सी पर हमारे समुदाय का कोई व्यक्ति बेड़ा डालते हुए इस पार से उस पार आता था, जिसमें बहुत बड़ा रिस्क था जान का। मतलब जैसे आपने नट देखा होगा ना, नट रस्सी में जो सर्कस में कतरब दिखाते हैं, बिल्कुल रस्सी में चलता है एक पैर से, उसी प्रकार का मान लो आप दो पहाड़ी के छोर हैं, बीच में भयंकर खाई है, रस्सी बांध कर एक बेड़ा उससे पार करवाना, ये इस तरह का एक बेड़ा तर पर्व था दोस्तों, जिसमें कैजुअलिटी बहुत बार हो जाती थी और संभावना रहती थी। इसको भांपते हुए दोस्तों तत्कालीन कमिश्नर ने विलियम ट्रेल ने इस पर्व पर प्रतिबंध लगा दिया था। ठीक है, तो बेड़ातर पर्व किस जनजाति से संबंधित है, क्वेश्चन बनेगा। बेड़ातर पर्व जौनसारी समुदाय से संबंधित है। इस पर प्रतिबंध लगाने वाला कमिश्नर कौन था? तो विलियम ट्रेल था। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। भोटिया जनजाति में प्रचलित सुजली मुजली क्या था? अच्छा क्वेश्चन है भी। तो देखिए थोड़ा समझना है हर चीज़ को। तो देखिए दोस्तों, आपको पता है भोटिया और तिब्बत व्यापार होता था ना, प्राचीन भोटिया तिब्बत व्यापार बहुत फेमस था। तो यहाँ से भोटिया व्यापारी जाते होंगे, वहाँ से तिब्बती व्यापारी आते होंगे, दोनों एक दूसरे की लैंग्वेज समझ नहीं पाते थे। तो इन दोनों के बीच में एक मीडिएटर होता था, ठीक है, उस मीडिएटर को मितुर कहते थे, मितुर।
मितुर यानी कि मित्र, मितुर, ठीक है। अब वो इनकी डील करवाता था, यहाँ से भोटिया जो सामान ले गए हैं <coughs> तिब्बत वालों को वो दे रहे हैं, तिब्बत वाला जो सामान लाया वो भोटिया को दे रहा है, मतलब आदान प्रदान होता था ना, इनका विनिमय होता था, वस्तु विनिमय होता था। उसमें मुद्रा का तो चक्कर ही नहीं है, वस्तु विनिमय होता था। यहाँ का सामान उन्होंने लिया, वहाँ उनका सामान हम लाए। तो फिर ये विश्वास करना भी जरूरी था, इसमें विश्वास करना। मेडिएटर क्या करता था, एक प्रथा थी उसमें इनके बीच में चली हुई दोस्तों, ठीक है, सुजली मुजली प्रथा थी, ये व्यापार की एक रस्म थी। इसमें क्या होता था दोस्तों, चकती छंग जो भोटिया जनजाति में बहुत प्रचलित है, उनकी जो हमारी ट्रेडिशनल वाइन होती है चकती छंग, तो दोनों व्यक्ति एक एक पैग मारते थे, दोनों व्यक्ति एक एक पैग मारते थे एक ही गिलास से, यानी कि एक दूसरे का जूठा पीते थे वो। एक गिलास में पैग बनाई जाती थी, उस पैग को हमारा तिब्बत का व्यापारी भी पीता था और भोटिया व्यापारी भी, ताकि उन दोनों के जो विश्वास है वो बने रहे, उन दोनों की प्रगाढ़ता मित्रता बनी रहे। यानी कि अब उन्होंने एक दूसरे का जूठा पी लिया है तो भविष्य में वो एक दूसरे का साथ हमेशा देंगे। इस तरह की कुछ व्यापार की प्रथा थी ये, और इसको सुजली मुजली बोला गया दोस्तों, व्यापार की एक रस्म थी ये, ठीक है, समझ पाए होंगे आप। इसके बाद इनका पत्थर वाला सीन भी होता था, एक पत्थर ला के उसको तोड़ दिया जाता था और आधा हिस्सा हमारा भोटिया व्यापारी लेके आता था इधर, आधा हिस्सा हमारा तिब्बत का व्यापारी। जब अगली बार हो सकता है भोटिया व्यापारी बीमार हो जाए या भोटिया व्यापारी कोई कैजुअलिटी हो जाए खुदा न खास्ता, तो उसका बच्चा या कोई भी उसका रिलेटिव अगली बार व्यापार करने जाएगा तो पत्थर का टुकड़ा वहाँ ले जाएगा, वो मैच करेंगे, वो बोलेंगे हाँ हमारा व्यापार होता था आपस में। तो इस तरह की बहुत सी प्रथाएं थी प्राचीन भोटिया व्यापार में, ठीक है, और वस्तु विनिमय पर आधारित था। कभी क्वेश्चन बनेगा एग्जाम में, भोटिया व्यापार किस पर आधारित था, तो वस्तु विनिमय पर आधारित था, चीज़ों का आदान प्रदान होता था, ठीक है, ध्यान रखेंगे। और भोटिया व्यापार देखिए क्वेश्चन बना है और बन भी सकता है आगामी परीक्षाओं में, किस वर्ष भोटिया व्यापार की समाप्ति हो गई, तो उन्नीस सौ बासठ में जैसे ही चाइना ने हम पे युद्ध किया, इसके बाद भोटिया व्यापार की समाप्ति हो गई, ठीक है, बैन हो गया है। शिल्पकार समुदाय से विधायक बनने वाले पहले व्यक्ति कौन थे राज्य में? देखिए दोस्तों, जो 1937 के प्रांतीय कौंसिल चुनाव हुए थे उन्नीस सौ सैंतीस के, इसमें अल्मोड़ा को दो सीट मिली थी, एक सीट जनरल की थी, एक हमारी रिजर्व थी। तो उस रिजर्व सीट से पहले हमारे एससी जो हमारे विधायक बने थे दोस्तों, वो कौन थे? राम प्रसाद टमटा जी, ठीक है, ध्यान रखेंगे, शिल्पकार समुदाय से विधायक बनने वाले पहले व्यक्ति राज्य के राम प्रसाद टमटा जी। अगला देखिए, राज्य के किस प्रयाग को सुदर्शन तीर्थ भी कहा जाता है? तो सुदर्शन तीर्थ के नाम से फेमस है दोस्तों देवप्रयाग, ध्यान रखेंगे देवप्रयाग। देवप्रयाग में दोस्तों किस किस का संगम होता है? भागीरथी और अलकनंदा, ठीक है, <coughs> भागीरथी और अलकनंदा का संगम होता है हमारा देवप्रयाग में। और देवप्रयाग कहाँ पे? टिहरी गढ़वाल में, ठीक है। पंच प्रयागों में सबसे अंतिम प्रयाग देवप्रयाग है, पंच प्रयागों में सबसे पहला प्रयाग विष्णु प्रयाग है, ये भी याद रखें, कभी क्वेश्चन बन जाता है, अंतिम प्रयाग और पहला प्रयाग कौन सा है।
चलिए अगला क्वेश्चन है, देखिए। <coughs> ब्रिटिश काल में पहला लेप्रोसी सेंटर कहाँ पे खोला गया था? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, देखिए। अब ब्रिटिश कुमाऊं गढ़वाल दोस्तों पहला लेप्रोसी सेंटर या पहला कोड़ी खाना, लेप्रोसी सेंटर को बोलते हैं कोड़ी खाना या कुष्ठ रोगियों के लिए जो सेंटर बनाया जाता है, ठीक है। तो ब्रिटिशर्स को पता ही था दोस्तों, सिंपैथी लेकर हमने इनको ईसाई धर्म में चेंज करना है, ठीक है। ब्रिटिशर्स का मेन मुद्दा क्या था, वो क्यों करते थे ऐसे आश्रम बनाना, ये लेप्रोसी सेंटर बनाना और बहुत सी चीज़ें क्यों करते थे यहाँ, ताकि यहाँ के लोग जो है या वंचित वर्ग के जो लोग हैं वो उनकी जो ये सहायता के भाव को देखते हुए उस धर्म में परिवर्तित हो जाए, फिर ना अनुकूल ना करें। इसको देखते हुए बहुत से लोगों ने अपना धर्म परिवर्तन भी किया था एक टाइम पे, ठीक है। तो यही चीज़ थी। तो ब्रिटिश काल में पहला जो लेप्रोसी सेंटर खोला गया, कोड़ी खाना खोला गया दोस्तों, वो पिथौरागढ़ जनपद में खोला गया था, ठीक है। पिथौरागढ़ जनपद में एक प्लेस है, चंडाक नामक प्लेस में खोला गया था 1885 में, ठीक है, 1885 में। तो ये था हमारा पहला लेप्रोसी सेंटर। इसके बाद हमारा और जगह भी खोले गए, अल्मोड़ा में, इसके बाद हमारा ब्रिटिश गढ़वाल में भी इसको खोला गया था, ठीक है। तो ये हम पूरा पढ़ते हैं ब्रिटिश कुमाऊं गढ़वाल जो कोर्स हमारा है उसमें सब चीज़ें बताई गई हैं, ठीक है दोस्तों। तो था ये दोस्तों आज UttarakhandGk one liner 132, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखे हमने दोस्तों। एक एक क्वेश्चन महत्वपूर्ण है एग्जाम के लिए और थोड़ा बहुत व्याख्या होने से अच्छे से आपको याद भी रहेगा लॉन्ग टाइम के लिए, ठीक है। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक अच्छे से अपनी स्टडी करें दोस्तों। साथ ही आपको इन्फॉर्म करना है 1 दिसंबर 2020 से हमारा UttarakhandGk प्लस सामान्य हिंदी का ऑनलाइन कोर्स शुरू हो रहा है एप्लीकेशन पे। अगर जो भी उसमें इनरोल होना चाहते हैं वो लोग हमें मैसेज करें व्हाट्सअप पे nine seven six zero zero four zero four three four, ठीक है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो ज़रूर मैसेज कीजिएगा। बाकी जगह चैनल पे जो हमारी चीज़ें चल रही है वो चलती रहेंगी एंड अच्छे से अपनी स्टडी करें दोस्तों। पुराना कंटेंट बहुत ज़्यादा है चैनल पे, उसको भी वॉच करें। ये UttarakhandGk वन लाइनर्स देखिए 132 तक है, UttarakhandGktest, सामान्य अध्ययन टेस्ट, हिंदी टेस्ट और जितने भी वरीयस टॉपिक हैं उनको ज़रूर वॉच करें। आप चैनल से ही अच्छे से सिलेक्शन पा सकते हैं अगर आप बिल्कुल डेडिकेशन से सभी वीडियोज़ को, टॉपिक्स को फॉलो करते हैं। तो जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक में, टिल then अच्छे से अपनी स्टडी करें दोस्तों, अपना ध्यान रखें। जय हिंद, जय उत्तराखंड।